हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल तो अगर फ्रेंड्स आपको चटफटे कुरकुरे स्नेक खाना पसंद है तो ये नास्ता आपके लिए वेस्ट रहेगा चलिए तो देख लेते हैं आज की स्नेक रेसिपी देख फास नास्ता तो यहाँ पर मैंने लिए ये उबले हुए आलू और मैंने जादा अबरकुक नहीं किया है तो फ्रेंड्स आज हम जो इस नेक है वो उबले हुए आलू से बनाएंगे और यह बहुत ही आसानी से जटपट बनकर तैयार भी हो जाएंगे और मैंने यहाँ पर लिए हैं दो आलू और अब मैंने इनको ठंडा करने से कर लेने हैं तो यहाँ पर मैंने आलू को अच्छे से ग्रेट कर लिया है और यह आप देखे बहुत ही महीन ग्रेट हुए हैं तो अब मैं इसमें एड कर लेती हूँ दो हरी मिर्ची कटी हुई और साथ में ही यहाँ पर मैंने ली है गाजर तो यहाँ पर मैंने दो गाज विटे हैं यहां पर मैं ने आदा इंच अधरक लिया है आप चाहो तो लासुन ही साथ में ले सकते हो अगर घृतक दो इसकीप करवा यहां पर मैं एक ठाब्धनिया में यहां डूप सकती हुआ लाल मिर्स आदा चमच पाउडर साथ में ही मैं एक चमच जीरा किया है और साथ में ही आदा चमच मैंने काली मिर्स पाउडर लिया है टेस्ट अनसार नमक लिया है और ये मैंने लिया है चाट मसाला और मैं दो चमच बड़े चावल का आटा एड कर दूंगी तो यहां पर मैं ने दो बड़े चमच चावल का आटा एड किया है और इस तरीके से आप इसे अच्छे से मेक्स कर लीजे आप इसमें सिमला मिर्स पत्ता गोवी कोई पी और सबजी भी एड कर सकते हो जो आपको पसंद हो आप चाट मसाला की जगे पे एक चमच लेमन जूस भी कर सकते हो और आटे से हमारे जो इसनेक है वो बहुत ही जादा क्रेशपी बनेंगे अब हम अपने हाथों से अच्छे से इसको मिलाते हुए एक डो जैसा इसको रेडी कर लेंगे और यह बहुत ही आसानी से बनकर तेयार हो जाता है फ्रेंड्स आपने देखा इसमें कितने कम मसाले हमने एड किये हैं तो इस तरीके से आप एक अच्छा सा डो बना लीजिएगा और इससे हमारे जो इसनेक बनेंगे बहुत ही क्रेशपी बनेंगे बहुत ही ज्यादा टेस्टी बनेंगे तो आप इस रेशपी को एक बार जरू ट्राइ करना फ्रेंड्स और वीडियो अच्छी ल अपने हाथों में ऑईल लगा के फिर इसके लोए बना के आपको आपका जो मन करे उस टाइप का आप इसमें सेप दे सकते हो तो यहां पर मैंने इनको इस तरीके से इसनेक बना कर तयार किये हैं मैं इस नास्ते को इस रोल के सेप में बना रही हूं आपको जैसा साइज पस भी सुन्दर लगता है और बनाने में भी बहुत इजी है और फ्राइ करने पर ये एकदम से कुरकुरे से रेडी होईंगे और आप देखोगे आपको खाने में भी बहुत ही जादा टेस्टी लगने वाले हैं तो यहाँ पर मैं इस तरीके के इनको फिंगर साइज के रॉल बन तो यहां पर मेरे सारी फिंगर से रेडी हो गए थे स्नेक तो अब ओईल को हमने आपर बहुत अच्छे से गरम कर लिया है और और बनाने में इनको फ्राइख लेंपर ही फ्राइख किया है और इसे फ्राइख करने में दो-तीन मिनिटी ही लगती है फ्रेंट्स ज्यादा टै और हमारा यह जो नास्ता है एकदम से बनकर कुरकुरा सा रेडी हो जाएगा तो यहां मैं इनको उलट फलट कर अच्छे से फ्राइख कर लेती हूँ तो आप इस तरीके से इनको चलाते रहेए का जब यह अच्छे से पक जाएंगे तो उपर तहने लगेंगे और तो आप स और आप देख सकते हो यह कितना क्रेश्पी बने कितना कुरकुरा नास्ता मज़ेदार बनकर तयार हुआ है तो यहां पर मैं और जो बाकी के बचे हुए रॉल है उनको भी फ्राइख कर लेती हूँ तो मैंने फिर से सारे रॉल है इसमें डाल दे रही हूँ और इनको भी मै मेरी वीडियो को कहां से देख रहे हैं कमेंट करके जरूर बताइए ताकि मैं आपका शुक्रियादा कर सकूँ फ्रेंट्स वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा सेयर करिएगा और कमेंट करना तो बिल्कुल न भूले चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो यहां पर हम निकाल लेते हैं नास्ता मारा बनकर तैयार हो गया तो चलिए फिर हम इसको शब कर लेते हैं तो यह लीजी फ्रेंट्स उबले हुए आलू से कुरकुरा चटपटा सा नास्ता खाने के लिए बिल्कुल ही रेडी है और देखने में बहुत ही सु स्वादिश्ट और टेश्टी वने बहुत ही कृष्पी कुरकुरा नास्ता है उबले हुए आलू से और गाजर से इतना स्वादिश्ट नास्ता बना है एकदम हैल्दी है और आपको आपके बच्चों को सबको घर में बहुत पसंद आने वाला है तो यह थी मेरी आजकी रे को देख रहे हो फ्रेंस तो फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में टेक केर बाई बाई ओल आफ यू